कि नाम दाम्यांती चंपिया गाउ गाउ लिपूंगा क्या समझते है गाउ में विजले नहीं है और विजली का सुबीदा नहीं है और पानी का भी सुबीदा नहीं है अच्छा तुम देख रहे हैं में लाइन तार से तुम लोग घर पितारी हो विजली को अभी हम लोग फिलाल के लिए हो ऐसे किये लेकिन यहां पर यूंकि बहुत गर्मी है बच्छा लोग ऐसे गर्मी में ट्रांस्परमर नहीं है मतलब पोल ही नहीं गड़ाया है नहीं गड अरे वा कौन से कोलेज से नौमुडी इंटर कोलेज अच्छा कौन से सब्जेक्ट से ग्रेजिशन की हो आर्स कम्प्लिट कब हुआ इस बार कुआ है इस बार हो गया फिर आगे क्या सोची हो करने के लिए अगे अभी तक तो सोचे हैं वियर्ट खरेंगे बोलके टीचर बन रखराई नहीं दे रहे एक चाहिए अब बीचलीन निए अधादूर दिया है यह कौन टोला है एक हामर टोला है आपका जानकारी में कौन कौन टोला में बिजली है और नहीं है जितना ये मेंट रोड है उतना जंगल जंगल है उधर बिजली नहीं है अच्छा उधर धेर गाउं है देर गाउं है उधर बिजली यह नहीं है अब पीने का पानी सब सुधा उधर नादी से लेके आता है नादी से पीता है जी यह जो नदी किनारे बह रहा है मतलब किनारे क अविए पानी नादी से लेके आ रहे थे पिर भीमारी भीमारी पहल गया तो अम लोग चफकल से लेकर आते अच्छा कोंसा गाओं-गाओं के लोग जो हैं अभी भी नदी का पानी पी रहे हैं लगभग आपके जहनकरी नुसार कोई ऐसा गाउं लगभग बता दीज़ जो भी गाउं तोला बताएंगे की गाउं तोला चाहेगे इच्छा गुट्टु वाला सब भी वही से नादी से आधा कोई लेके आते हैं बहुत बहुत बाखी और उसका बाद तो एबल मुच्चु शाई उपढ़ से उधर मठकम लिपुंगा के कमर टोली में हूँ और इन इलाकों में क्या-क्या मुख्य समस्या हैं उन्ही को मैं आज दिखाऊंगा यहाँ पर कुछ रोड के किनारे घर है और नदी के किनारे ये गाउ बसा हुआ है सामने आप देखे एक पुलिया भी है पुलिया के उस पार जो देखा जायता हूँ यानि कि गुवा से लगभक इस गाउं की दूरी साड़े साथ किलोमीटर है गुवा में तमाम तरह की सुविधा हैं, सडके हैं, विजलियां हैं, पेजल की सुविधा है लेकिन गाउं में यहां के ग्राविन बता रहे हैं कि पीने की भी सुविधा है कई ऐसे जो जंगली इलाके वाले गाउं हैं वो नदियों के पानी को ही पीते हैं ये जो आप नदी देख रहे हैं, ये कारो नदी है, और हम जिस रास्ते से गुजर रहे हैं, उसके किनारे किनारे ये नदी बहती है, और इसी कारो नदी के पानी को पीने के लिए इन इलाकों के कई गाउं हैं, वो मजबूर हैं, सबसे बड़ी चोकाने वाली बात ये भी यहां पर पीछे में देखिए, जो मेंतार हैं, उस मेंतार से यहां के ग्रामेन लाइन खीचे कर घरों तक लाए हैं, क्योंकि गरमी का समय है, भिजली की जो है यहां पर कोई भी स्विधा नहीं है, और इस तरीके से यह लोग तुपि दो कौन स्कूल यहीं स्कूल में आजकल चुटी है हाँ चुटी है ममी पपा कहा है अभी उधर गया आज खाना खाया था खाया था इसकूल में क्या-क्या मिलता है खाने मूने का मिलता है चावल ना है सभ्जेव श dumped है क्रें ऐना थो बत्चा लोग का है कि अशलिक नाम नाम नीक है जिए व्हुँंगा जिए हम अइन आता नाम इस यितना जवा ट्र Supreme ट्र वारत देश के नाम पर इसका तुम कितना आप जुब फोन सी स्कुल में नुयां वहां तो तुम यह इस्कुल में नहीं पढ़ा ? पाँ चेक नहीं पढ़ा ? वह पाँच के बाद मतलब उधर पढ़ा करने जाना होगा ? तो क्या चिज से जाता है स्कुल ? साीखिकल से साीखिकल से तो बहुत दूर पड़ता है पिसके साथ जाता है अंगी earning कि इस साथ मेश ठाव has a कौन कंन आ II सब तुम लोग साइखिल को बेट अ नल में पानी आता है यहां पर किसका घर अकिछ इधर आओ इधर आ यह नल से पानी आता है आता है आता है और कौन खाना बना रहा है वह आंगन में आगा माह यहां पर खाना दिया है उधार है तो मतलब तभी चढ़ा के गई है कि अभी गई है तभी तभी ने अभी अभी नहीं गल यहां आता है वआम आता है यह वित्व दिए बीचा कि रहां आता है वे खाना आता है